इस समय हम पूरण कृष्ण भर्ट जी के घर के बाहर खड़े हैं जैसा कि हमने आपको सुभा भी बताया था कि आज शोपियन में कुछ देहशतगर्दों ने उनकी गोली मार के हत्या कर दी थी और इस समय हम उनके घर के बाहर खड़े हैं जो बीसी हैं वहां के शोपियां के उन्होंने ये भी बताया हमें कि जो पूरण कृष्ण भर्ट जी हैं उनका जो उनके जो लास्ट राइट्स हैं वो यहीं जम्मू में उनके घर से ही किये जाएंगे और कुछी देर में उनकी जो डेड बॉरी है वो यहां पर पहुंच जाएगी अब इस चीज की पूरती नहीं हुई है कि किस समय तक किस टाइम तक यह होगी तब तक मैं आपको दिखा दू यहां के दृश्य क्या हैं कि उनके फैमिली और उनके परिवार वाले जो हैं यहां पर किस तरह से बैटे हैं और शोक व्यक्त कर रहे हैं उनके पडोसी व्यूर्ण के लोग भी पास पास के और इस तरह की देशतगर्दी और इस तरह की जो किलिंग्स हैं यह पहले भी हो रही हैं जम्मू में कश्मीर में तो आजवर से एक किलिंग होई है इसी के चलते हम इस समय पूरन कृष्ण भर्डी के घर के बाहर हैं और उनके घर के बाहर का यह दृष्य है जो हम आपको दिखा रहे हैं हम कोशिश करेंगे अगर कोई अभी हम में उनके परिवार से या उनके आजपास परोसी उनके दोस्ट जो हैं उन्चा अगर आप मारी बात हो सके जैसे ही आप देख सकते हैं कि उनके घर के अंदर किस तरह से लोग जमा हैं और अपना शोक व्यक्त कर रहे हैं बहुत ही दुखत घटना है यह जो आज होई है मैं एक बार फिर से बता दूं कि आज सोबा शोपियान में पूरण कृष्ण भट जिनकी कुछ देशत करदों ने कुछ देशत करदों ने सोबा हत्या कर दी और यह उनके घर के लोग जो है यहां पर उनके घर पर बैठे हैं और जमा हुए हैं गटना तो बहुत दुखत है और हम इस समय सीधा उनके घर पर आये हैं और देख रहे हैं किस तरह लोग आए जा रहे हैं यहां पर अपना दुख व्यक्त करने कोशिश करेंगे कि मुझे लगता नहीं कि कोई ऐसा महोल हो पाएगा इस समय कि हम किसे से बा करने कोशिश करें तो हम आप तक पूरी खबर पहुंचाएं उनके दोस्त उनके पडोसी और इनके रिष्टेदार जो हैं वो यहां पर मौजूद हैं आए जा रहे हैं वक के साथ जिन जिन को पता चल रहा है वो उनके घर के बाहर आए रहे हैं और उनके फैमली के पूरा साथ दे रहे हैं जेके निज टुडेए भी जो बुरें क्रिशन बड़ जी हैं उनके फैमली के साथ पूरी की पूरी साहनबुती रखते हैं और कंडूलेंस अपना व्यक्त करती हैं पर ऐसा लग रहा है कि अभी हम किसी से बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि अभी अंदर जो है सभी बहुत परेशान हैं और बहुत दुखत घटना के कारण पर कोशिश करेंगे कुछ देर में आप से फिर से जोड़ेंगे ज़र हम किसी से बात कर सकें और कुछ और इन्फोर्